फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे कि आप अपने पुराने सीलिंग फ़ैन को कैसे BLDC फ़ैन में कन्वर्ट कर सकते हैं। आपने थंबनेल में देख लिया होगा और यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा इसके लिए आपको क्या करना होगा। और बहुत ही छोटा सा वीडियो है, बहुत ही अच्छी नॉलेज इसमें मिलने वाली है, क्योंकि BLDC जो फ़ैन होते हैं मात्र 25 से 30 वाट होते हैं और जो नॉर्मल हमारे सीलिंग फ़ैन होते हैं वो 70 से 80 वाट के होते हैं। तो आप इसमें अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर 25 से 30 वाट अगर हम दो फ़ैन चलाएंगे BLDC और एक हम सादा फ़ैन चलाएंगे तो सादा फ़ैन वाला जो हमारी ज़्यादा लाइट खाएगा और दो जो फ़ैन चलेंगे BLDC वो उनसे एक फ़ैन से भी कम लाइट खाएंगे। तो काफ़ी फ़ायदा है। आज हम आपको इसमें बताएंगे कि इसके लिए आपको क्या-क्या सामान की ज़रूरत पड़ेगी और इसके लिंक भी मैं दूंगा। जो सामान आप मैं आपको बताऊंगा उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप उनको लिंक पर क्लिक करके उनको परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों, मेरा नाम है समय और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Technical Samay। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं वीडियो।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख रहे हैं ये पुराना फ़ैन है हमारे पास। जब कई बार इनका ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है, बहुत ज़्यादा खर्चा इनमें बैठता है, तो मैं आपको बताऊंगा इसकी सीट वगैरह कट जाती हैं। और हो सकता है आपके पास एल्यूमिनियम से वाइंडिंग हो जो बार बार ख़राब हो रहा हो, तो उसमें आप क्या करना है, तो उसके लिए ये किट आती है।
वो पत्ती है ना कल वाली।
इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। और इस किट में आपको क्या-क्या सामान मिलता है इसके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, इसमें मिलता है आपको एक स्टेटर और जो एस एम एल कॉइल जिसको बोलते हैं, ये स्टेटर आपको कंप्लीट मिलेगा, वाइंडिंग हुआ न्यू, और इसकी वारंटी वगैरह भी मिलेगी। तो आप यहाँ देख सकते हैं, एक तो ये मिलेगा। इसके बाद इसका जो रोटर जिसको हम इसके साथ मिलेगा, रो स्टार टाइप मैग्नेट, मैग्नेट वाला रोटर आपको इसमें मिलेगा, जिसको आप अपने फ़ैन में सेट कर पाएंगे, क्योंकि उसका जो पुराना रोटर है उसको निकाल दे, ये सेट हो जाएगा। बहुत ही आसान है सेट करना। जब आप इसको परचेज करेंगे तो आसानी से इसको सेट कर पाएंगे। और हो सकता है मैं बहुत ही जल्द इसका वीडियो बनाऊं और आपको सेट करके बताऊंगा। एक पीसीबी प्लेट मिलती है जिस पर आप इसका सर्किट रखेंगे और सर्किट को रखकर इसके ऊपर वो सर्किट रखा जाएगा, जिस पे ये इसकी जो कनेक्शन वाली प्लेट है वो कसी जाएगी। और इसके बाद हम बात करते हैं इसकी कैनोपी की, जो इसी सर पीसीबी प्लेट के ऊपर आएगी और ये इसका सर्किट है जो ढक जाएगा नीचे और कुछ भी नहीं दिखेगा इसमें। और ये कैनोपी आपको एक मिलती है इसमें। और इसके बाद आपको मिलता है इसके साथ इसका जो सर्किट है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। एसी नब्बे वोल्ट से दो सौ पैंसठ वोल्ट और डीसी बारह वोल्ट से तीस वोल्ट तक आप इसको चला सकते हैं। आईआर सेंसर है इसके अंदर और कोयल कनेक्शन है, A C D C in I R controller भी इसके साथ आपको मिलता है। और इसमें रिवर्स फॉरवर्ड का ऑप्शन भी आपको मिल जाएगा। तो ये पीसीबी आपको मिलेगी, इसको आपको सेट करना होगा।
ये क्या है कि फ़ैन को फिट करने के बाद ऊपर लगती है पीसीबी प्लेट जो रेड कलर की मैंने आपको दिखाई थी आगे उसमें। तो यहाँ पर आप देखें बटन ऑफ का इसमें है, स्विच ऑफ कर सकते हैं, मतलब फ़ोन को ऑन ऑफ कर सकते हैं। स्पीड का है एक से पाँच तक और स्लिप मोड का है। इसमें लिखा हुआ है each one hours speed will be reduce one by one after five hours fan will be turn off. यानी कि आप इसको एक घंटे के बाद इसकी स्पीड स्लो हो जाएगी और फिर पाँच घंटे बाद ये ऑफ हो जाएगा। और इसमें स्लिप मोड है, एक घंटे का लगा सकते हैं आप, इसमें छः घंटे का लगा सकते हैं या फिर तीन घंटे का भी लगा सकते हैं। तो ये ऑप्शन इसमें आपको मिल जाएंगे, कोई भी प्रॉब्लम आपको इसमें नहीं आएगी। अगर फिर भी कोई परेशानी अगर आपको आती है तो आप इसको आप हमें कमेंट करें और इसमें कोई भी दिक्कत आती है कमेंट करें। और इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आपको वहाँ से क्लिक करना है और लिंक पे जाना है और वहाँ से आप इसको परचेज कर सकते हैं। कोई भी दिक्कत आपको उसमें नहीं आएगी।
तो फ्रेंड्स, आपने देखा, मैंने आपको बताया कि किस तरीके से आप BLDC fan बना सकते हैं अपने नॉर्मल फ़ैन को, और इसमें काफ़ी सारा फ़ायदा है। फ़ायदा ये है कि इसके साथ आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे रिवर्स फॉरवर्ड का, और इसके अलावा आपको रेगुलेटर की ज़रूरत इसमें नहीं पड़ती है, जैसे आप स्पीड अपने हिसाब से इसकी सेट कर सकते हैं। तीसरा इसमें स्लिप मोड है। स्लिप मोड का फ़ायदा ये है कि आप उसका टाइम सेट कर दें कि एक घंटे के बाद स्पीड कम हो जाएगी और दो या तीन घंटे के बाद ऑफ हो जाएगा या पाँच घंटे बाद ऑफ हो जाएगा। एक मतलब एक घंटे का, तीन घंटे का, छः घंटे का, इस तरह का टाइम इसमें आप भर सकते हैं। रिमोट से आप ये चलता है, कोई भी दिक्कत आपको इसमें नहीं आएगी। और इसके अलावा ये लाइट भी कम खाएगा। अगर आपके घर में नब्बे वोल्ट तक लाइट आती है तो ये भी फर्स्ट क्लास चलेगा। कई बार क्या होता है, गर्मियों में हमारे घर में बहुत कम लाइट आती है, जिससे पंखा भी धीरे धीरे चलता है, तो इस फैन में आपको कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करूंगा आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक शेयर जरूर करें और कमेंट करना ना भूलें। अगर आप ज़्यादा कमेंट करेंगे तो मैं इस पर एक वीडियो बनाऊंगा और आपको BLDC fan बनाकर बताऊंगा। तो मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।